नीति वचन तीन का दस में ऐसे लिखा है, इस प्रकार तेरे खत्ते भरे पूरे रहेंगे। नौ, अपनी संपत्ति के द्वारा और अपनी भूमि की सारी उपज दे देकर यहोवा की प्रतिष्ठा करना, इस प्रकार तेरे खत्ते भरे पूरे रहेंगे और तेरे रसकुंडों में से नया दाख मधु उमड़ता रहेगा। वचन क्या कहता है? अपने संपत्ति के द्वारा और अपनी भूमि की सारी पहली उपज देकर क्या करना है? यहोवा की प्रतिष्ठा करना है, यहोवा को ऑनर करना है। जब हम अपने सैलरीज का, हम अपने इनकम्स का, सिर्फ सैलरी इनकम ही नहीं, बट वचन कहता है अपनी संपत्ति का। सो आपकी संपत्ति क्या है? आपका शरीर आपका संपत्ति है, आपका करियर आपका संपत्ति है, आपका फिनेंस आपका संपत्ति है, जो टैलेंट्स, जो तोड़े परमेश्वर ने दिया है, आपका हाथ, आपका पैर, उन हाथों में पैरों में परमेश्वर ने उंगलियों को दिया, आप डिफेक्टेड पैदा नहीं हुए, वो संपत्ति परमेश्वर की ओर से है। सो परमेश्वर कहता है अपनी संपत्ति के द्वारा, अपनी संपत्ति के द्वारा, आपके जो बच्चे हैं वो आपकी संपत्ति है। सो परमेश्वर बोलता है अपनी संपत्ति के द्वारा और अपनी भूमि की सारी पहली उपज देकर यहोवा की प्रतिष्ठा करना। और ऐसा जब हम करते हैं तो परमेश्वर क्या करता है हमारे साथ? हमारे खत्ते भरे पूरे रहेंगे और तेरे रसकुंडों में से नया दाख मधु उमड़ता रहेगा। ये कैसे होता है? जब हम अपनी संपत्ति से या अपने दशांशों के साथ अपने फर्स्ट फ्रूट को परमेश्वर के सामने लेके आते हैं, परमेश्वर बोलते हैं तेरे खत्ते जो है, तेरा स्टोर हाउस जो है वो भरा पूरा रहेगा और तेरे रसकुंडों में से नया दाख मधु उमड़ता रहेगा। इसका मतलब तू कमियों में नहीं रहेगा, तू घटियों में नहीं रहेगा, तू ओवरफ्लो में रहेगा। क्वेश्चन, एक व्यक्ति दस हजार का सैलरी उसका है, वो Church नहीं आता, दस हजार उसका सैलरी है, उसका एक्सपेंस है, रेंट में रहता है तो रेंट का पैसा जाएगा, बच्चे हैं तो स्कूल का फीस जाएगा, सब्जी का बिल, दूध का बिल, एजुकेशनल बिल्स, धोबी का बिल, पानी का बिल, हर एक चीज का बिल है। सो दस हजार वो कमाता है, एवरी मंथ वो नील में, जीरो में रह जाता है। बट परमेश्वर बोलता है एक व्यक्ति जो कलीसिया में आता है, बोने के सिद्धांतों को समझ जाता है, क्यों बोना इंपॉर्टेंट है और बोने से हमारे लाइफ में परमेश्वर कैसे ब्लेसिंग लेके आता है, उसने उस सिद्धांत को अप्लाई किया। वो व्यक्ति भी दस हजार रुपए कमा रहा है, तो उसका खर्चा कम हो गया क्या? उसका बच्चे का एक्सपेंस कम हो जाता है, स्कूल फीस कम हो जाता है, सब्जी का खर्चा कम हो जाता है।
फिर कैसे होगा? परमेश्वर ने बोला अपनी संपत्ति के द्वारा और अपनी भूमि की पहली उपज लाकर यहोवा की प्रतिष्ठा करना, इस प्रकार तेरे खत्ते भरे पूरे रहेंगे और तेरे रसकुंडों में से नया दाख मधु उमड़ेगा। परमेश्वर ने बोला तू करेगा तो मैं एबंडेंस दूंगा, ओवरफ्लो दूंगा, बट होगा कैसे, पॉसिबल कैसे है? इनकम तो हमारा उतना ही है दस हजार और एक्सपेंसेस हमारा उतना ही है। होता क्या है, परमेश्वर ने बोला जब तू ऐसे करेगा मैं फेवर्स को रिलीज करूंगा और जो तेरे फालतू एक्सपेंसेस है मैं उनको छिड़कूंगा, मैं फालतू एक्सपेंसेस को मैं डांटूंगा। फालतू एक्सपेंस क्या है? एक लेडी जाके सब्जी लेके आई, सब्जी वो खरीद के लेके आई, उसने फ्रिज में रखा, दो दिन बाद देखा सब्जी खराब हो गया, दोबारा जाके वो वही सब्जी लेके आई, फालतू एक्सपेंस। आपने दूध लिया, जब दूध लेके आके घर में रखा, दूध जब उबाला वो फट गया, फालतू एक्सपेंस। सो परमेश्वर ने बोला मैं तेरे फालतू एक्सपेंस जो तेरे पास रहना चाहिए वो तेरे पास ही रहेगा, मैं फालतू एक्सपेंसेस को कट ऑफ करूंगा। परमेश्वर ने ये भी बोला अच्छा तेरा दूध का बिल तीन हजार आता है एक महीना, तो तेरे बच्चों को मैं बोलूंगा दूध कम पीना। ऐसा तो पॉसिबल नहीं है, क्योंकि बच्चे जैसे बढ़ते हैं दूध पीने का मात्रा भी बढ़ता है। बट परमेश्वर ने क्या बोला, मैं फिजूल खर्चियों को मैं डांटूंगा। और परमेश्वर बोलता है मैं आइडियाज दूंगा, क्रिएटिव आइडियाज दूंगा कि उसी में तेरे को क्रिएटिव आइडियाज दूंगा कि कैसे तू अपने सोर्स ऑफ इनकम को भी बढ़ा सकता है और उसी पैसे में तू कैसे अपने घर को प्रॉपर रीति से चला सकता है। तेरे को बजटिंग मैं सिखाऊंगा। पहले आप बजटिंग नहीं करते थे, बट परमेश्वर बोलता है जब तू दशांश को लेके आना शुरू करता है मैं तेरे को सिखाऊंगा कि तेरे को बजटिंग भी कैसे करना है, तेरे फालतू एक्सपेंस, तेरा फालतू पैसा कहाँ जा रहा है वो तू समझेगा। तेरे लीकेजेस को मैं बंद करूंगा, छेद वाली थैलियों को मैं क्या करूंगा, बंद करूंगा। पर्स में आपने पैसा डाला, चोरी हो गया, परमेश्वर ने बोला मैं चोरियों को बंद करूंगा। है सैलरी एक, वो भी दस हजार कमा रहा है, अभी भी दस हजार कमा रहा है, बट अब क्या हुआ, जब उसने दशांश को देना शुरू किया, परमेश्वर ने अनवांटेड एक्सपेंसेस को क्या किया, खत्म कर दिया, फेवर को रिलीज किया। फेवर कैसे? आप ऑफिस जा रहे हैं, आप ही के ऑफिस में पहले जब आप ऑफिस जाते थे आप ऑटो का किराया लगाते थे, हर महीने आप पाँच सौ हजार रुपए ऑटो का किराया लगा के जाते थे। बट आप ही के ऑफिस में एक ऐसा एक एम्प्लॉय आया, उसने बोला कि मैडम मैं भी आप ही के गली से आता हूं, तो आपको मैं भी लेके जा सकता हूं। सो आपका वो हजार रुपए या पाँच सौ रुपए जो था वो बच गया। सो अनवांटेड जो फेवर है वो आपको मिल गया, आपका वो हजार रुपए बच गया। सो परमेश्वर बोलता है मैं फेवर को रिलीज करूंगा, अनवांटेड खर्चों को, एक्सपेंसेस को मैं कम करूंगा और ओवरफ्लो मैं तुझे बढ़ाऊंगा। बट किसके लाइफ में ये होता है? जो अपनी संपत्ति के द्वारा, अपनी संपत्ति क्या है आपकी संपत्ति? आज बोलो मेरी संपत्ति क्या है? आपका शरीर, अपने शरीर को देखो, बोलो ये मेरा संपत्ति है। परमेश्वर ने आपको तोड़े दिए, गिफ्ट दिया, टैलेंट्स दिया। क्या टैलेंट दिया?
मुस्कुराने का टैलेंट है, बहुत सारे लोग मुस्कुराना नहीं जानते, बट आपको परमेश्वर ने मुस्कुराना सिखाया। आप खड़े होके मुस्कुराते हुए परमेश्वर की सेवा कर सकते हैं। हॉस्पिटैलिटी का एक टैलेंट दिया, एक गिफ्ट दिया, उसको आप परमेश्वर के राज्य के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। आप दशांश को देने के बाद आपको बोने का एक बड़ा जिक्र दिया, एक हार्ट दिया, जनरस हार्ट दिया, ताकि परमेश्वर का कार्य रुके ना। वो आपका गिफ्ट है। सभा के बाद वॉशरूम जाके साफ किया, जो कोई भी वो गंदा काम नहीं करना चाहता, बट आपने बोला कि मैं ये कार्य करूंगा, वो आपने अपना गिफ्ट दिया, अपना टैलेंट दिया। किचन की टीम अपना टैलेंट इस्तेमाल करती है। सो हम सबको परमेश्वर ने अलग-अलग गिफ्ट और अलग-अलग टैलेंट दिया है। परमेश्वर ने बोला अपनी संपत्ति के द्वारा और अपनी भूमि की पहली उपज, अपने दशांश को लेके परमेश्वर की क्या करना, प्रतिष्ठा करना, परमेश्वर के भवन में लेके आना, फिर तेरे खत्ते भरे पूरे रहेंगे। सो आज आप समझ गए आपके खत्ते कैसे भरे पूरे रहेंगे। आपका अनवांटेड एक्सपेंसेस को परमेश्वर डांटता है, आपका पैसा सेव करता है। जो एक्सपेंसेस नहीं होना चाहिए, बार बार आपका बिजली खराब होता है, आपके इक्विपमेंट्स खराब होते हैं, परमेश्वर उनको कमांड करेगा कि वो खराब नहीं हो सकते। अपने आग को, अपने फायर को भेजेगा, उस रुकावट की स्पिरिट के ऊपर आपके फायर को भेजेगा। आपका प्रॉफिट, आपका इंसेंटिव जो रुका हुआ है उसको रिलीज करेगा। आपके बॉसेस के रूप में, अधिकारियों के रूप में आपको फेवर को रिलीज करेगा। परमेश्वर बोलता है मैं फेवर को रिलीज करूंगा और क्रिएटिव आइडियाज दूंगा। ऐसे आइडियाज जो किसी के पास नहीं होगा, तेरे को ऐसे आइडियाज दूंगा। आपका बॉस बोलेगा अरे मेरे ऑफिस में दस स्टाफ है, बट तेरे अंदर ऐसे बुद्धि और ज्ञान की बातें कहां से आई? कम समय में आप बहुत ज्यादा काम कर सकते हैं और ऑफिस में आप फेवर को लेके आ सकते हैं। सो परमेश्वर ने बोला मैं क्रिएटिव आइडियाज दूंगा, तुझे फेवर्स को मिलेगा। और बाइबल में आप जब आप पढ़ते हैं, बाइबल में एक, एक ऐसे व्यक्ति के बारे में लिखा है, उसने भी जब अपना फर्स्ट बोना शुरू किया, इवन दो जहां पे वो रहता था वहां पे अकाल था, सूखापन था, कुछ भी नहीं था, सूखापन था, बट उसने वहां पे जैसे बीज बोना शुरू किया, परमेश्वर ने वहां पे एबंडेंस और ओवरफ्लो को दिया। सो उस देश में सूखापन था। हम जानते हैं अब्राहम का बेटा इसहाक, अब्राहम का बेटा इसहाक, इसहाक जब गरार की देश में था, वचन कहता है गरार की देश में बहुत ही ज्यादा सूखापन था। सो वहां रखे इसहाक ने सोचा कि भाई इस जगह में तो सूखापन है, मैं यहां से निकलकर एक ऐसे देश में जाऊंगा जहां पे मेरे को खाने को मिलेगा, हम लोग फ्रूटफुल हो जाएंगे। बट जैसे उसने डिसीजन लिया, परमेश्वर की आत्मा ने उसको बोला कि तुझे इस देश को छोड़ के नहीं जाना, क्योंकि इसी देश में मैं तुझे फलवंत करूंगा, इसी देश में मैं तुझे ब्लेस करूंगा। और इसहाक ने परमेश्वर के उस वचन को सुना, परमेश्वर की उस आज्ञा को सुना और वहीं रह गया। आप सोचेंगे जो शरीर, फ्लेश हमें क्या बताएगा? एक एग्जाम्पल मैं आपको देख, बताती हूं। एक व्यक्ति दिल्ली रहता है, दिल्ली की उन गलियों में पानी की बहुत कमी है।
हर दिन आप टैंकर मंगाते हो और एक दिन आप सोचते हो कि बहुत मैं तो थक गया, टैंकर मंगा मंगा के मेरा पैसा सारा टैंकर के उसमें चला जाता है। सो बेटर है कि इस शहर को छोड़ के या इस सोसाइटी को छोड़ के मैं दूसरी सोसाइटी में जाऊं, मैं दूसरी गली में जाऊं। और परमेश्वर आपको बोलता है कि नहीं, तूने यहां से नहीं जाना, तूने यहां से नहीं जाना, क्योंकि मैं इसी सोसाइटी में तेरे को ब्लेस करूंगा, इसी घर में मैं तुझे ब्लेस करूंगा। और वो व्यक्ति सुन के बैठ जाता है। बाकी लोग सोचते चलो हम चले जाते हैं उस जगह, बट उसने परमेश्वर की आवाज सुन के वो वहीं रह गया और परमेश्वर ने वहीं पे अद्भुत रीति से पानी का प्रोविजन उसको दिया। सरकार ने वहां पे अप्रूव कर दिया कि आज से यहां पे सरकारी पानी आएगा, उसको फेवर मिला। जिसने डिसाइड किया हम छोड़ के जा रहे हैं, उनको क्या हुआ? उस फेवर को एंजॉय नहीं कर पाए। बट जिसने परमेश्वर की आवाज सुना और परमेश्वर के वचन के ऊपर अड़ा और खड़ा रहा, उसने परमेश्वर के उस फेवर को देखा, उस बड़े हाथ को भी अपने लाइफ में कार्य करते हुए देखा। सो इसहाक ने भी जो डिसीजन लिया, उसने फ्लेश के अकॉर्डिंग डिसीजन नहीं लिया। उसने कैसे डिसीजन लिया? आत्मा के अनुसार। जो आत्मा ने उसे सिखाया कि तूने इस देश को नहीं छोड़ना, बट इसी देश में मैं तुझे ब्लेस करूंगा। कई बार लोग ऑफिस में जब सैलरीज बढ़ती नहीं है, उनको लगता है हम दूसरे कंपनी में जाएंगे। बट आपने ये, अगर आपने परमेश्वर की आवाज सुना कि परमेश्वर आपको बोल रहा है कि यहां से उठ दूसरे कंपनी में जा, अगर आपने आवाज सुना, आप वो स्टेप उठाएंगे, आप फ्रूटफुल होंगे। बट आपने आवाज नहीं सुना, बट फ्लेश के अकॉर्डिंग आपने डिसीजन ले लिया कि मैं आज पंद्रह हजार कमा रहा हूं, मुझे उस कंपनी में सोलह हजार मिल रहे हैं, मैं यहां से वहां जाऊंगा, मैं हजार रुपए और कमाऊंगा। आपने फ्लेश की बात को सुना और एक्सपेंस और आपका बढ़ गया। इसहाक ने यहां पे फ्लेश के अकॉर्डिंग अपने शरीर के अनुसार डिसीजन नहीं लिया, बट आत्मा के अनुसार डिसीजन लिया और परमेश्वर ने उसको वायदा किया, मैं तुझे इसी देश में रख के ब्लेस करूंगा। क्या बोला था? इसी देश में मैं ब्लेस करूंगा। उत्पत्ति छब्बीस, उत्पत्ति छब्बीस के बारह में, उस, उस देश में जहां पे इसहाक था वहां पे सूखापन। जब सूखापन होता है तो लोग क्या करते हैं? सूखापन होता है, हमारे पास जो होगा हम अपने पास रखते हैं। सूखेपन में कोई बोने गया, किसी का खेत सूखा पड़ा है और उसी खेत में उसने बो दिया, होता है ऐसा? कोई जो फार्मर है, आप जानते हैं अगर सूखापन है आप बोने नहीं जाएंगे। बट वचन कहता है इसहाक ने उस सूखेपन में, उस अकाल में अपना बीज बोया। क्या किया? बीज बोया। सिचुएशन क्या था वहां पे? सूखापन था, अकाल था। बट इसहाक के पास जो बीज था, इसहाक ने उठा के क्या किया? उस भूमि में बो दिया, उस सूखी भूमि में बो दिया। और परमेश्वर ने इसहाक से क्या वायदा किया था कि मैं तुझे ब्लेस करूंगा, मैं तुझे आशीषित करूंगा।
और इसहाक ने जब वो बीज को उठा के बोया, स्पिरिचुअल एटमॉस्फेयर में बहुत कुछ चीज इसहाक के फेवर में आ गया। क्या हुआ? आकाश, तारामंडल इसहाक को फेवर करने लग गए। जहां बारिश नहीं हो रहा था, अकाल था, उसी जगह में बा-, परमेश्वर ने बारिश को भेजना शुरू किया, उस अकाल को खत्म कर दिया और इसहाक का जो बीज है वो फलवंत होने लग गया। और आगे वचन में लिखा है, और उसी वर्ष, किस वर्ष? दस साल के बाद, जिस साल इसहाक ने अपना बीज को बोया, कब? सूखापन में, कमियों में, वो बीज रख के वो खा भी सकता था, बट इसहाक ने क्या किया? उसने स्टेप ऑफ फेथ को उठाया, उसने परमेश्वर के ऊपर अपने विश्वास को रखा और उसने बोला कि सच में परमेश्वर ने मुझे बोला कि मैं इस देश में तुझे आशीषित करूंगा, ब्लेस करूंगा, सो मेरे पास जो है मैं उठा के बोने वाला हूं। क्या किया इसहाक ने? ये नहीं बोला अरे मेरी पत्नी का क्या होगा, मेरी पत्नी क्या खाएगी, हमारे बच्चे क्या खाएंगे, हमारी पीढ़ियां क्या करेगी। इसहाक ने वो कुछ नहीं सोचा। इसहाक ने सोचा मेरे पास जो है, what ever I have, जो बीज मेरे पास है, अगर मैं बीज को बोऊंगा, मेरे परमेश्वर ने मुझे बोला वो मुझे ब्लेस करेगा, मैं बीज को बोऊंगा और परमेश्वर मुझे आशीषित करेगा, ब्लेस करेगा। और वचन कहता है उसी साल उसने सौ गुना काटा। दूसरा साल नहीं, तीसरा साल नहीं, दस साल के बाद नहीं, बट दैट वेरी ईयर, उसी साल उसने क्या काटा? सौ गुना काटा उस अकाल में, उस सूखेपन में। सो जैसे इसहाक ने बोया, फेवर उसको मिलना शुरू किया। और तेरह आप पढ़ेंगे, आप अमेजिंगली आप शॉक्ड हो जाएंगे कि परमेश्वर ने कैसे इसहाक को ब्लेस करना शुरू किया। तेरह में लिखा है, और वह बड़ा और उसकी उन्नति होती चली गई, यहां तक कि वह अति महान पुरुष हो गया। जब उसके भेड़ बकरियां, गाय बैल और बहुत से दासियां, दास दासियां हुई, तब पलिश्ती उससे ढा करने लगे। इसीलिए जितने कुओं को उसके पिता अब्राहम के दासों ने अब्राहम के जीते जी खोदा था, उनको पलिश्तियों ने मिट्टी से भर दिया। तब अबी-, अबीमेलेक ने इसहाक से कहा, हमारे पास से चला जा, क्योंकि तू हमसे बहुत ही सामर्थी हो गया है। सो इसहाक ने जब बोया, इसहाक के पास कुछ बीज था, उसने बोया सूखापन में, और परमेश्वर ने बारिश को भेजा, वर्षा को भेजा, सनलाइट को भेजा, जानवरों को कमांड किया कि इसहाक की भूमि को खत्म नहीं करना, नाश करने वालों को खुड़का परमेश्वर ने, फिजूल खर्चियों को डांटा इसहाक के जीवन से। और परमेश्वर का वचन क्या कहता है, इसहाक क्या हुआ? वो बड़ा। बोलो इसहाक बड़ा। इसहाक क्या हुआ? इसहाक बड़ा, उसकी उन्नति होती गई। इसका मतलब जो उसने बोया, हर साल वो और बोता गया, हर साल वो प्रॉस्परस होता गया। उसका बोना एक साल के लिए नहीं था, बट कंटिन्यूअस प्रोसीजर शुरू हो गया, बोना काटना, बोना काटना, और उसकी उन्नति होती चली गई, यहां तक कि वो अति महान पुरुष हो गया। क्या हुआ? अति महान पुरुष हो गया, इतना बड़ा हो गया कि उस देश के राजा ने हाथ जोड़ के बोल दिया, इसहाक आप प्लीज यहां से चले जाइए, क्योंकि आपकी भेड़ बकरियां, आपके गाय बैल, आपका सेविंग मेरे से भी कई कई ज्यादा है। और परमेश्वर ने क्या बोला था उसको कि मैं तुझे बढ़ाऊंगा। और बोया कब इसहाक ने? सूखेपन में। जब हम भी वो स्टेप ऑफ फेथ लेते हैं सूखेपन में, अपनी कमियों में हम जब बोते हैं, परमेश्वर बोलता है उसी साल तू सौ गुना काटेगा, तू बड़ा बन जाएगा, तू उन्नति में जाएगा, तू प्रॉस्परस हो जाएगा। अब जब इसहाक ने बोया, कैसे हुआ उसके लाइफ में? उसने बीज जाके बोया, परमेश्वर ने बारिश को भेजा। उस साल सपोज उसने घिया का फसल बोया, उसने घिया काट लिया, ठीक है, उसने क्या किया? घिया को काट लिया। इसहाक तो पहले सिर्फ खेती करता था, बट परमेश्वर ने उसको आइडियाज दिया। परमेश्वर से बोला तू अभी तक खेती कर रहा था, अब गाय बैल भेड़ बकरियों की खेती भी शुरू कर, अब पोल्ट्री फार्म भी तू शुरू कर। सो परमेश्वर ने उसके मल्टीपल सोर्स ऑफ इनकम को इंक्रीज किया। उसका इनकम, सोर्स ऑफ इनकम एक ही नहीं रहा, बट अलग-अलग रीति से उसका सोर्स ऑफ इनकम क्या हुआ, बढ़ता गया। उसको क्रिएटिव आइडियाज दिया कि कैसे तेरी फसल जब उपजती है तो तेरा फसल खत्म नहीं होगा। लॉसेस को कम किया परमेश्वर ने। उसको आइडियाज दिया कि तेरा फल कच्चा नहीं गिरे, उसके लिए आइडियाज को दिया। जो फार्मिंग करते हैं, आप खेती बाड़ी करते हैं, आपको पता है जब आप बीज डालते हैं उपज तक प्रोसेस बहुत लंबा होता है। उसके बीच में फसल खराब होता है, उसके बीच में अगर अलग सीजन में बारिश हो गया तो फसल खराब होने के चांसेस हैं, अगर घिया लग गया तो घिया में कीड़े लगने के चांसेस हैं। सो आप प्रिकॉशंस लेते हैं, परमेश्वर आपको आइडियाज देता है कि इसको कैसे बचाना है और कम में भी तू बड़ी फसल को कैसे काट सकता है। तो क्रिएटिव आइडियाज परमेश्वर देने लग जाता है। और उसी प्रकार इसहाक को भी परमेश्वर ने क्या किया, क्रिएटिव आइडियाज दिया। और वचन में ये लिखा है उसके बाद इसहाक ने उन कुओं को भी खोदा जो अब्राहम के समय में पलिश्तियों ने मिट्टी डाल के बंद कर दिया। इसहाक ने उनको भी खुदवाया और उनमें से पानी निकलने लग गया। सो इरिगेशन प्रोसेस को भी इसहाक को समझाया परमेश्वर ने, आइडिया दिया कि अगर सूखापन हो गया इन कुओं में से तू पानी को निकाल सकता है, अपनी खेती में पानी डाल सकता है। सो परमेश्वर ने अलग-अलग आइडियाज दिया, अलग-अलग स्ट्रैटेजीज दिया और जैसे इसहाक ने उसको इंप्लीमेंट करना शुरू किया, इसहाक बढ़ता गया, उन्नति में जाता गया और उसी देश में वो अति महान बन गया। बट हर एक चीज शुरुआत कहां से हुई? शुरुआत कहां से हुई? कहां से? अकाल में क्या किया उसने? बोया। अकाल में रखा नहीं अपने पास। आप फरीदाबाद में रहते, बोलते पास जी क्या हो जाए अगर दस साल बाद अकाल आ गया, मुझे सेव तो करना है ना।
मेरी बहू आएगी तो बहू को मेरे को, मेरे पास जो ज्वेलरी है मेरे को देना पड़ेगा ना पास्टर जी। अगर ये सब इजाक भी सोच के बैठा होता तो क्या होता? इजाक अभी भी अकाल में बैठा रहता। बट उस अकाल में, उस कमी में, उस घटी में इजाक ने डिसीजन लिया, मेरे पास जो है मैं तैयार हूं बोने के लिए और मैं अति महान बनने के लिए तैयार हूं, मैं उन्नति में जाने के लिए तैयार हूं और उस देश में सबसे महान बनने के लिए तैयार हूं। बट स्टेप कहां से आया? बोने से।
परमेश्वर के दास के द्वारा टीचिंग को सुनने के लिए, अनाउंसमेंट और अपडेट के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को दबाएं ताकि Church के न्यू अपडेट आप सबसे पहले जान सकें।